नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल एपसुलीट टुटोरियल में तो दोस्तों आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं present in definite tense के interrogative negative sentence के बारे में तो दोस्तों वीडियो का अंत देखते रहेगा और आपने अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो चैनल को subscribe लिखे लिजेगा आईए दोस्तों वीडियो सुरू करते है आईटेटेटी जिसे हम कहते है पहचान जिस वाक के अंत में ता है ती है ते है इतियारी लगा हो उसे present in definite tense कहते है दोस्तों कोई sentence है और उस sentence के अंत में ता है ती है ते है लगा हो तो उसे present in definite tense कहते है ठीके दोस्तों पर interrogative negative sentence को पह बच देज़ेगा कि वो इंटोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस है जैसे कि दोस्तों मोहन आम क्यों नहीं खाता है ठीके दोस्तों ये हो जाएगा इंटोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस का एक्जामपल मोहन आम क्यों नहीं खाता है इसमें दोस्तों वो कोश्चेन भी पू प्लस दुच्च्च्च बस सब्च्च्च्च, बसब एस प्लस बट falar करें बस बस। compliment plus question mark ठीके दोस्तो इसको आप अपने note book पर note के लिजेगा ये rule होता है दोस्तो interrogative negative sentence को solve करने का ठीके दोस्तो आई ये दो example मैंने यहाँ पर लिये हैं इसको solve करते हैं example क्या कहता है दोस्तो क्या mohan आम नहीं खाता है तो इसको क्या हो जागा दोस्तो does mohan not eat a mango question mark ठीके दोस्तो ये हो जाएगा पहले example आई दोस्तो दूसरे example देख लेते हैं क्या कुत्ता गली में नहीं भौकता है तो इसको क्या हो जाएगा दोस्तो does the dog not bark in the street question mark ठीके दोस्तो ये इस वीडियो में हमने समझ लिया कि interrogative negative sentence के बनाने के क्या rule होते हैं और जो example को भी देख लिये I hope दोस्तो आपको वीडियो समझा क्या होगा आपको इस वीडियो पसंद आया तो वीडियो का like करें share करें चैन को subscribe कर ले